आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, so the question is study the diagram given below and answer the questions based on it. तो यहाँ पर हमें नीचे एक डायग्राम दिया गया है जिसमें एक ट्रायंगल है हमारे पास, एक सर्कल है और एक स्क्वायर है, ठीक है। ये तीनों फिगर किस किस चीज़ को रिप्रेजेंट करती हैं? देखिए ट्रायंगल रिप्रेजेंट करता है उन बंदों को जिन्हें रीडिंग पसंद है, तो ये हमारा हो गया ट्रायंगल रीडिंग के लिए। और सर्कल है Cycling वालों के लिए जिन्हें Cycling पसंद है, और स्क्वायर है Trekking वालों के लिए जिन्हें ट्रैक करना पसंद है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इसने हमसे कहा है how many persons like trekking and reading. Trekking और रीडिंग जिन्हें पसंद है लेकिन Cycling पसंद नहीं है। Trekking और रीडिंग तो पसंद है मगर Cycling पसंद नहीं है, ऐसे कितने बंदे हैं यहाँ पर? तो देखिए अगर हम अपनी फिगर में देखें तो Trekking और रीडिंग पसंद करने वाले बंदे जो दोनों में कॉमन है वो कौन कौन से नंबर्स रिप्रेजेंट कर रहे हैं? 28 और 12, ठीक है। ये दोनों नंबर्स रिप्रेजेंट करते हैं उन बंदों को जो Trekking और रीडिंग दोनों पसंद करते हैं। लेकिन इसमें ये जो 12 है ये Cycling को भी पसंद करते हैं। तो खाली Trekking और रीडिंग वाले कौन से हो गए? खाली 28। तो हमसे इसने पूछा था trekking and reading and reading but not but not cycling, ठीक है। Cycling हमको इसमें इंक्लूड नहीं करना है। तो जब हम कॉमन पार्ट देखेंगे Trekking और रीडिंग का तो उसमें Cycling वाला पार्ट भी आ रहा होगा जिसमें 12 पर्सन्स होंगे, लेकिन हमें सिर्फ Trekking और रीडिंग वाला देखना है तो इसे अवॉइड करेंगे, यानी सिर्फ हम 28 वाला पार्ट लेंगे। तो 28 पर्सन्स ऐसे हैं जिन्हें Trekking और रीडिंग पसंद है लेकिन Cycling पसंद नहीं है, और ये ऑप्शन है हमारा डी, और ऑप्शन डी हमारा यहाँ फोर्थ प्लेस पर है। तो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ में से हमारा करेक्ट आंसर होगा option fourth D. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।